सो ही गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे top three smartphones under forty thousand. अगर आपकी बजट है चालीस हज़ार रुपीज़ और चालीस हज़ार की रेंज पर आज की डेट पर कोई बेस्ट स्मार्टफोन बाय करना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक कंप्लीट वॉच कर लेना, because आज की इस वीडियो में आपको वो स्मार्टफोन्स बताऊंगा जो कि सबसे बेस्ट स्पेसिफिकेशंस के साथ में आपको देखने को मिल जाते हैं और ज़्यादा कंफ्यूज आपको करने वाला नहीं हूँ वीडियो में। सो वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी, इस वीडियो को लाइक करना एंड प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जो कर देना। So without wasting any more time let's get started. So guys सबसे पहले तो हम बात करते हैं हमारी लिस्ट पर आने वाला फर्स्ट नंबर का स्मार्टफोन, और मैं कंपेयर करके स्मार्टफोन्स को बिल्कुल भी नहीं बताने वाला, अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से फोन को डिसाइड करिएगा। तो फर्स्ट नंबर के स्मार्टफोन की बात कर लें जो कि स्टॉक एंड्रॉइड के साथ में आपको देखने को मिल जाता है, मोटो की तरफ से मोटो एस थर्टी फ्यूजन आपको देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बेस्ट स्पेसिफिकेशंस आपको प्रोवाइड कराता है एंड ओवरऑल फोन अच्छा आपको देखने को मिल जाता है। इस फोन की कंप्लीट स्पेक्स की बात करें तो six point five five inches की आपको पी ओलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बेस्ट है और one forty four hertz refresh rate के साथ में आपको डिस्प्ले देखने को मिलती है। कप डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाती है, जो कि बहुत ही अच्छी बात हो जाती है and centre punch hole display आपको देखने को मिलती है। साथ में इस फोन के प्रोसेसर की बात कर लें तो क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का ट्रिपल एट प्लस वाला चिपसेट देखने को मिलता है, जिसकी परफॉर्मेंस आपको डिसेंट देखने को मिल जाती है, टॉप नॉच परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलती है। एंड गाइस हम बात करते हैं इस फोन की कैमरास की, तो fifty plus thirteen plus two megapixel का आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। इस कैमरे से हाईएस्ट जो वीडियो रिकॉर्डिंग आप कर सकते हो वो एट के थर्टी एफ पी एस पर निकाल सकते हो, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। साथ में फ्रंट कैमरे की बात कर लें तो आपको थर्टी टू मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा देखने को मिलता है। फ्रंट कैमरे से आप फोर के थर्टी एफ पी एस पर वीडियोस को आराम से रिकॉर्ड कर सकते हो। एंड गाइस हम बात करते हैं इस फोन के बैटरी की, तो four thousand four hundred M H की बैटरी आती है। चार्ज करने के लिए आपको सिक्सटी एट वाट का फास्ट चार्जर का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। एट वन ट्वेंटी एट के साथ में बेस्ट वेरिएंट आता है, जिसकी प्राइसिंग आपको thirty nine thousand nine hundred ninety nine rupees देखने को मिल जाती है। आराम से आपको फोर्टी थाउजेंड में ये स्मार्टफोन देखने को मिल जाएगा और इस प्राइस सेगमेंट पर आपको सबसे बेस्ट स्मार्टफोन ये देखने को मिल जाता है। एंड गाइस नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में बात कर लें जो कि आपको देखने को मिलता है आईकू की तरफ से आईकू नाइन, जो कि काफ़ी ज़्यादा बेस्ट है। एक गेमिंग सेंटर के स्मार्टफोन आपको देखने को मिल जाता है। अगर आप एक गेमिंग सेंटर के स्मार्टफोन लेना चाहते हैं तो इससे बेटर ऑप्शन शायद ही आपको मार्केट पर मिले, because इस स्मार्टफोन पर जो आपको स्पेक्स देखने को मिलती है वो टॉप नॉच देखने को मिल जाती है एंड परफॉर्मेंस बाई काफ़ी ज़्यादा बेस्ट स्मार्टफोन आपको देखने को मिल जाता है। इस फोन की कंप्लीट स्पेक्स की बात करें, जो डिस्प्ले आपको देखने को मिलती है वो आपको देखने को मिलती है six point five six inches की, जो कि AMOLED display with one twenty hertz refresh rate के साथ में सेंटर पंच होल डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाती है। नो डाउट डिस्प्ले आपको टॉप नॉच देखने को मिलती है। एंड गाइस प्रोसेसर की बात कर लें तो इस फोन पर मिलता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का ट्रिपल एट प्लस वाला चिपसेट, जिसकी परफॉर्मेंस आपको काफ़ी ज़्यादा बेस्ट देखने को मिलती है। गेमिंग वगैरह आप आराम से इस स्मार्टफोन पर कर सकते हो। एंड गाइस बैटरी की बात करें तो इस फोन पर आती है four thousand three hundred fifty M H की बैटरी, जो कि चार्ज करने के लिए आपको वन ट्वेंटी वाट का एक बड़ा सा चार्जर आपको देखने को मिल जाता है, जो कि इस फोन को बहुत ही ज़्यादा खास बना देता है। एंड गाइस कैमरास की बात करें तो forty eight plus thirteen plus thirteen megapixel का आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। इन कैमरे से आप फोर के सिक्सटी एफ पी एस पर आप वीडियोस को भी निकाल सकते हो आराम से। एंड फ्रंट कैमरे की बात करें तो सिक्सटीन एम पी का आपको फ्रंट फेसिंग कैमरा देखने को मिलता है। फ्रंट कैमरे से आप टेन एट्टी पी में थर्टी एफ पी एस से वीडियोस को निकाल सकते हो। साथ में एट वन के साथ में बेस्ट वेरिएंट आता है, जिसकी प्राइसिंग आपको forty two thousand nine hundred ninety rupees आपको देखने को मिल जाती है, जो कि आपको तैंतालीस हज़ार के आसपास देखने को मिलता है। बट ऑफर्स लगाते हैं तो आराम से आपको फोर्टी थाउजेंड की रेंज पर आराम से देखने को मिल जाएगा। ये काफ़ी ज़्यादा बेस्ट है, तो इस स्मार्टफोन को भी आप ट्राई कर सकते हो। एंड गाइस नेक्स्ट स्मार्टफोन की बात करें जो कि आपको सैमसंग के ब्रांड वैल्यू के साथ में देखने को मिलता है, Samsung Galaxy S twenty one F E five G देखने को मिलता है, जो कि आपको आराम से फोर्टी थाउजेंड की रेंज का देखने को मिल जाता है। और इस प्राइस सेगमेंट पर सैमसंग की ब्रांड वैल्यू देखने को मिल जाती है और साथ में एक्सपीरियंस आपको काफ़ी ज़्यादा बेस्ट लगेगा, because इस स्मार्टफोन पर जो आपको यूआई देखने को मिलती है वो काफ़ी ज़्यादा क्लीन देखने को मिल जाती है। इस फोन की कंप्लीट स्पेक्स की बात करें, जो इस फोन पर आपको डिस्प्ले देखने को मिलती है 6.4 इंचेस की एमोलेड डिस्प्ले आती है और सैमसंग की एमोलेड डिस्प्ले आप जानते होंगे कितने बेटर कलर आपको प्रोवाइड कराती है। साथ में सेंटर पंच होल डिस्प्ले आती है with 120 twenty hertz refresh rate भी आपको देखने को मिल जाता है। एंड गाइस हम बात करते हैं इस फोन के प्रोसेसर की, तो एक्सिनोस का टू वन डबल जीरो वाला प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कि डिसेंट है, गेमिंग भी थोड़ी बहुत आराम से आप कर सकते हो। एंड गाइस हम बात करते हैं इस फोन के बैटरी की, तो इस फोन पर आती है आपको four thousand five hundred M H की बैटरी, ट्वेंटी फाइव वाट का आपको फास्ट चार्जर का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। एंड गाइस हम बात करते हैं इस फोन के कैमरास की, तो कैमरास आपको टॉप नॉच देखने को मिलते हैं, because Samsung के जो कैमरास आपको देखने को मिलते हैं काफ़ी ज़्यादा बेस्ट देखने को मिलते हैं। नंबर पर आप बिल्कुल भी मत जाइएगा, because cameras आपको काफ़ी ज़्यादा टॉप नॉच देखने को मिलेंगे। इस लिस्ट के जितने भी मैंने आपको स्मार्टफोन्स बताए उनसे सभी से आपको बेटर कैमरास इस स्मार्टफोन के देखने को मिलेंगे। इस फोन पर आते हैं twelve plus eight plus twelve M P का ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप। इन कैमरे से आप फोर की सिक्सटी एफ पी एस पर वीडियोस को भी आराम से निकाल सकते हो। फ्रंट कैमरा 32 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है। फ्रंट कैमरा से भी आप फोर के सिक्सटी एफ पी एस पर वीडियोस को आराम से निकाल सकते हो। एंड गाइस हम बात करते हैं इस फोन के बेस्ट वेरिएंट की, तो एट वन ट्वेंटी एट के साथ में बेस्ट वेरिएंट आता है, जिसकी प्राइसिंग आपको फोर्टी थाउजेंड के अराउंड में देखने को मिलती है। ऑफर्स वगैरह लगाते हैं तो और भी कम में ये स्मार्टफोन आपको देखने को मिल जाता है, तो इस स्मार्टफोन को भी ट्राई कर सकते हो। सो गाइस इतने कुछ top three smartphones under forty thousand के रेंज के सबसे ज़्यादा बेस्ट स्मार्टफोन्स देखने को मिलते हैं, इनमें से आप कोई भी स्मार्टफोन को बाय कर सकते हो। सो गाइस वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना एंड प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जो प्रेस कर देना। Thanks for watching guys.